ओम शांति। आज 11 दिसंबर 2022 है और आज के अव्यक्त महावाक्यों में हम सभी परमात्म गले का हार बनने वाली विजयी रत्न आत्माओं ने दृढ़ प्रतिज्ञा का महत्व जाना कि दृढ़ प्रतिज्ञा न केवल हमारे जीवन में हमें ऊंच बनाती है, लेकिन यही बाप की प्रत्यक्षता का साधन भी है। तो इस दृढ़ प्रतिज्ञा से हम अपने अंदर क्या-क्या परिवर्तन और ला सकते हैं, आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। ब्राह्मण जीवन में विशाल दिमाग भी चाहिए तो सच्ची दिल भी चाहिए। सच्ची दिल वालों को दिमाग की लिफ्ट स्वतः मिल जाती है, इसलिए सदा यह चेक करो कि सच्ची दिल से साहिब को राज़ी किया है। सिर्फ अपने मन को या सिर्फ कुछ आत्माओं को राज़ी नहीं करना है। सच्चे साहिब को राज़ी करना है तो अलबेलेपन का चश्मा उतार कर स्व उन्नति का यथार्थ चश्मा पहन कर रखो। विशाल दिमाग और सच्ची दिल, इन दोनों का ही साधन है बाप को राज़ी करना। जब हम बाबा को राज़ी करते हैं, अर्थात राज़ी करने का मतलब ये नहीं कि हमें कोई उन्हें प्लीज़ करना है, खुश करना है। वो तो भक्ति मार्ग में हमने बहुत कोशिशें की, बहुत महिमा गाई, लेकिन बाबा खुश होते हैं जब हम लायक बनते हैं। सिर्फ बाप की महिमा सुनने से बाप राज़ी नहीं होते। तो हम जब सच्ची दिल रखते हैं, बाप को राज़ी करते हैं, तो हम स्वतः ही उनकी ब्लेसिंग्स के पात्र बन जाते हैं, जिससे हमारी बुद्धि विशाल बनती जाती है। उसमें सारा आदि मध्य अंत का ज्ञान समाता है। और एक और प्राप्ति आज बताई कि हम सबको राज़ी कर सकते हैं। अगर हम एक एक आत्मा को राज़ी करने जाएंगे तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि हर आत्मा उनकी अलग-अलग प्रकार की ज़रूरतें हैं। कुछ तो अपनी ज़रूरतों को जानते हैं और कुछ तो जानते भी नहीं हैं। तो ऐसे में बाबा ने कहा कि सबसे न्यारे और एक बाप के प्यारे बनकर हम सबके प्यारे स्वतः बन सकते हैं। दूसरा बाबा ने आज जो हमें बात बताई कि हमें अलबेलेपन का चश्मा उतारना है, तब हम बाप को सच में राज़ी कर पाएंगे। इस अलबेलेपन के चश्मे को उतारने के लिए हमें दृढ़ प्रतिज्ञा करनी है। दृढ़ प्रतिज्ञा अर्थात कुछ भी हो जाए, हमारे दिल में एक दिलाराम के सिवाय और कोई नहीं बसेगा। कुछ भी हो जाए, हमारा मुख वापस उस पुरानी कीचड़े की दुनिया की तरफ जिसमें जाकर के मेरी दिल फिर से ख़राब हो जाए, फिर से मैली हो जाए, उस तरफ मेरा मुख कभी नहीं मुड़ेगा। हम परमात्मा के गले का हार, विजयी रत्न आत्माएं बनकर रहेंगे। तो जब हम अपने आप को रियलाइज़ करते हैं तो अलबेलेपन को सहज ही हम विदाई दे सकते हैं। और अलबेलेपन को विदाई देने वाली आत्मा, सदा हर परिस्थिति में अलर्ट एक्टिव रहने वाली आत्मा, हर परमात्मा की ब्लेसिंग को प्राप्त कर सकती है, हर प्राप्ति को महसूस करके उसको प्रयोग में ला सकती है और सर्व के दिलों को सहज ही उन प्राप्तियों के, उन विशेषताओं के आधार पर जीतकर सबकी प्यारी बन सकती है। तो ये आज की विशेष प्राप्ति बाबा ने हमें कराई कि मैं आत्मा बाप के दिल को राज़ी करके सर्व के दिल को राज़ी करने वाली हूँ। ओम शांति।